क्या हाल है?
Welcome back to Dreamland Entertainment. Recently Boom की तरफ से हमें कुछ क्रेजी देखने को मिला। Boom ने पहली बार लाइव स्ट्रीम पे दूसरे यूट्यूबर के साथ games खेली और डिफरेंट games में अपने हाई स्किल शो किए। इस लाइव स्ट्रीम में स्टेक नाम के यूट्यूबर ने Boom से कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी किए, जिसमें Boom ने एपिसोड 77 के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन शेयर की और कुछ फनी क्वेश्चंस के आंसर भी दिए, जिसमें Boom ने यह भी बताया कि उसने पहले से कितनी एपिसोड्स की प्लानिंग कर रखी है और ये भी कि उसे इंस्पायरेशन कहाँ से मिलती है। इसे एक छोटा सा INTERVIEW कहा जा सकता है। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको skibidi सीरीज की हर वीडियो मिलती रहे। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि ये सब स्टार्ट कहां से हुआ। एपिसोड 76 के फर्स्ट पार्ट रिलीज होने के बाद क्रीक क्राफ्ट और स्टेक नई एपिसोड के इंतजार में लाइव स्ट्रीम कर रहे थे और उन्होंने Boom के साथ चैट करना स्टार्ट कर दी, जिसमें Boom ने स्टेक को ट्रोल किया और फिर एक शर्त रख दी कि मैं इस सूरत में एपिसोड रिलीज करूंगा अगर स्टेक लाइव स्ट्रीम पे शर्ट उतार दे और अपने सर की शेव कर दे। इसके बाद Boom ने स्टेक को मजीद ट्रोल किया और कहा कि इसके साथ वो अपने आईब्रोज भी शेव करेगा। ऐसा करने के लिए स्टेक के पास सिर्फ 10 मिनट का टाइम है, वरना एक साल तक एपिसोड रिलीज नहीं होगी। इसके बाद स्टेक को ऐसा करना पड़ा क्योंकि ये सब लाइव स्ट्रीम पे था और स्टेक ने कम्युनिटी के लिए अपनी आईब्रोज भी शेव कर दी ताकि हम नई एपिसोड एंजॉय कर सकें। इस बात पे स्टेक के लिए एक लाइक तो बनता है। उस लाइव स्ट्रीम में Boom ने यह भी कहा कि अगर स्टेक आईब्रोज शेव करके सामने आएगा तो एपिसोड रिलीज हो जाएगी और Boom उसके साथ roblox भी खेलेगा। और इसी तरह Boom ने अपना वादा पूरा किया और उन्होंने एक साथ roblox खेला। लेकिन इसमें एक शर्त ये थी कि अगर मिस्टर Boom हार गया तो वो उन्हें एपिसोड 77 के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले कि वो खेलना शुरू करते उन्होंने Boom से कुछ फनी क्वेश्चन पूछना स्टार्ट कर दिए,
Can you put the Tyla dance in Skibidi Toilet?
जिसपे Boom ने टाइटन टीवी मैन की जिफ के साथ जवाब दिया, जो हैरान था कि यहाँ क्या हो रहा है। जिसके बाद क्रीक ने क्वेश्चन किया कि कौन ज्यादा खूबसूरत है, स्टेक या क्रीक, जिसपे Boom ने रिजी फेस म्यूटेंट की जिफ के साथ जवाब दिया और Boom हमेशा की तरह अपने जवाब से कंफ्यूज कर देता है क्योंकि इसमें यह समझ नहीं आ रही कि उसने किसको खूबसूरत कहा। लेकिन अगला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट था जो क्रीक ने पूछा, वो ये था कि फ्यूचर में कभी वॉइस रिवील करेंगे, जिसपे Boom ने ये जिफ भेजी जिसमें पीओवी कैमरामैन हेल्प के लिए आगे हाथ बढ़ाता है, लेकिन डार्क स्पीकर मैन उसे कहता है नो, जिसका मतलब है कि Boom अपनी वॉइस रिवील नहीं करेगा। लेकिन वो एक्चुअली कई बार वॉइस ओवर कर चुका है, पर वहां उसने कैरेक्टर्स के मुताबिक आवाज को चेंज किया।
Rest are ordinary humans. Ordinary humans don't matter.
Recently Boom ने एक ब्लूपर वीडियो में skibidi toilet मल्टीवर्स के कमांडर मेल 07 को वॉइस दी।
Where is the
लेकिन हमने अभी तक Boom की ओरिजिनल आवाज नहीं सुनी। फिर स्टेक ने पूछा कि क्या Boom ने उसे लाइक किया, तो इस पे Boom ने एक एग भेजा और स्टेक ने इसका मतलब हाँ समझा। लेकिन फिर Boom ने इसकी सारी खुशी पे पानी फेर दिया और टाइटन कैमरामैन की जिफ भेजी जिसमें वो कह रहा है नो। इसके बाद क्रीक ने skibidi toilet सीरीज के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा और वो ये था कि आपने अभी तक कितनी एपिसोड्स का प्लान बनाया हुआ है। इस सवाल पे ऐसा लग रहा था कि Boom इसका जवाब नहीं देगा, लेकिन उसने 100 नंबर वाला जिफ भेजा जिसका मतलब है कि 100 एपिसोड की स्टोरी लिखी जा चुकी है। And that is crazy. डेटो बायो की 4 मंथ पहले की एक वीडियो में पेशगोई थी कि ये सीरीज 100 एपिसोड पे खत्म होगी और अगर प्लॉट 100 एपिसोड तक तैयार है तो मुझे लगता है कि ये सीरीज इससे भी ज्यादा देर तक चल सकती है। मैं आपको इसकी वजह बताता हूँ कि मुझे ऐसा क्यों लगता है। एपिसोड 74 में ऑफिशियली एस्ट्रो आर्क स्टार्ट हुआ और Boom ने अपनी कम्युनिटी में एक पोस्टर भी बनाया था और मुझे लगता है कि ये आर्क नंबर 2 है और पहला आर्क एपिसोड 74 तक चलता रहा। इसी तरह अगर एक आर्क 70 एपिसोड में पूरा हुआ है तो एस्ट्रो आर्क 10 एपिसोड में खत्म नहीं होगा। मुझे लगता है कि एस्ट्रो आर्क 100 एपिसोड तक चलेगा और इसके बाद एपिसोड को किसी नतीजे की जरूरत होगी तो उसके लिए एक फाइनल आर्क होना चाहिए और ये आर्क 10 या 50 एपिसोड्स तक चल सकता है। ये तो एक थ्योरी थी, लेकिन हो सकता है कि ये फाइनल आर्क हो और एपिसोड 100 तक ये सीरीज खत्म हो जाए। लेकिन अगर आप इसके बारे में कुछ जानते हैं तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। अब वापस आते हैं Boom versus Steak and Creek की गेम की तरफ, जिसमें वो Boom को हरा तो नहीं सके पर Boom से कुछ क्वेश्चंस किए जिनके आंसर में Boom ने हमें बहुत सारे सीक्रेट्स बताए और उन सीक्रेट्स में से कुछ हम पहले से ही जानते हैं, जैसा कि एपिसोड 77 में टाइटन्स होंगे और ये एपिसोड 3 पार्ट्स में रिलीज होगी। लेकिन हम ये नहीं जानते थे कि ये एपिसोड काफी बड़ा होगा, जिसका मतलब ये हो सकता है कि इस एपिसोड का हर पार्ट 4 से 5 मिनट लंबा होगा। Boom से ये भी पूछा गया कि उनको इस सीरीज की इंस्पायरेशन कहाँ से मिलती है, जिसपे Boom का जवाब था कि वो वेब सीरीज, games और फिल्म्स वगैरह से इंस्पायर हैं। साथ ये भी बताया कि skibidi toilet भी games की तरह बनाया गया है। इसके बाद स्टेक ने पूछा कि जो ओल्डर पीपल इस सीरीज को एंजॉय करते हैं उनके बारे में कैसा फील करते हैं, तो इस पे Boom ने जवाब दिया कि ये बहुत अच्छा है, skibidi toilet जनरेशंस को यूनाइट करता है। इसके बाद Boom ने स्टेक से कहा कि वो चीखने में बहुत अच्छा है, मैं इसे रिकॉर्ड करूंगा और अपनी सीरीज में यूज करूंगा। इसके साथ Boom ने यह भी बताया कि वो Transformers Dark at the Moon को लाइक करते हैं, लेकिन ट्रांसफार्मर 2007 उनके ओपिनियन में बहुत ज्यादा पुरजोश है। और इसके साथ हमारी वीडियो खत्म होती है। मुझे उम्मीद है कि आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। हम मिलते हैं skibidi toilet सीरीज की नई अपडेट के साथ।